तो आज कर्नाटक में चुनाव हो रहे हैं, मतदान किया जा रहा है सुबह से और सुरक्षा व्यवस्था काफ़ी यहाँ पर पुख्ता की गई है। आ, काफ़ी महत्वपूर्ण चुनाव इसे माना जा रहा है और महत्वपूर्ण इस मामले में भी हो चुका है क्योंकि कर्नाटक चुनाव में जो है Congress ने अपने घोषणा पत्र में आ, जो वादा किया था बजरंग दल पर प्रतिबंध से संबंधित, इसे लेकर जो विवाद शुरू हुआ वो अब तक शांत नहीं हो रहा है। पहले कर्नाटक तक सीमित था, लेकिन चूंकि जो अब चुनावी साल है, कई सारे और राज्यों में भी अब चुनाव होना है, तो वहां सियासत ज्यादा गर्मा गई है। बजरंग दल को लेकर जो है चुनावी राज्यों में सियासत हो रही है और इसी बीच Madhya Pradesh में भी अगर बात की जाए तो बजरंग दल द्वारा यहाँ पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। सद्बुद्धि के लिए हनुमान चालीसा का पाठ किया जा रहा है। कई और संगठनों का, यहाँ तक कि राजनीतिक दलों को भी का भी जो है यहाँ पर उन्हें सपोर्ट मिल रहा है। तो क्या ये विवाद किस तरफ जा रहा है और क्या इसका असर देखने को मिलने वाला है, इस विषय में ज्यादा जानकारी के लिए हम जुड़ने जा रहे हैं हमारे सहयोगी राहुल बाविकर जी के साथ। उनके साथ विस्तार से बात करने के लिए मौजूद रहेंगे, अपना पक्ष रखने के लिए मौजूद रहेंगे विश्व हिंदू परिषद से रवि कसेरा जी, जो आपको बता दें कि प्रांत सह प्रचार प्रमुख हैं। तो आप विस्तार से बात करते हैं इस पूरे मामले पर कि विवाद की शुरुआत कहां से हुई और किस दिशा में जो है ये विवाद गया है। राहुल जी बताएं, कहां से इसकी शुरुआत हुई, किस तरीके से और क्या रुख ले लिया है इस जो जिस तरीके का माहौल अब देखने को मिल रहा है, सियासत गर्मा गई है, कई सारे चुनावी राज्य 2023 में जहां पर चुनाव होना है वहां सियासत गर्मा रही है, Madhya Pradesh भी इससे अछूता नहीं है। क्या लगता है आपको, क्या कुछ देखने को मिलने वाला है इसको लेकर हमें?
जी बिल्कुल दीपिका, जिस तरह से ये चुनावी वर्ष है तो ऐसे में इस तरह के जो मुद्दे हैं अब वो आम होते जाएंगे और अपने वोट बैंक को ये कहें कि प्रभावित करने के लिए एक लोक लुभावन वादे जो है वो किए जा रहे हैं। खासतौर से अगर अभी हम बात करें कि चूँकि आज कर्नाटक में इलेक्शन भी हो रहा है, सुबह सात बजे से मतदान जारी है, तो ऐसे में कर्नाटक Congress ने जो अपना घोषणा पत्र जारी किया था उसके बाद से ही ये पूरी विवाद की स्थिति है वो निर्मित हुई है।
जी।
Congress ने अपने घोषणा पत्र में ये घोषणा की है कि बजरंग दल जैसा जो संगठन है उसको प्रतिबंधित किया जाएगा। इसके बाद जब चुनाव जो प्रचार चला उसमें भी Congress नेताओं ने लगातार बजरंग दल को टारगेट किया।
जी।
उसके जो नेता है उसके लगातार बयान बजरंग दल को प्रतिबंध करने के लिए आते रहे। और सबसे बड़ी बात यह है कि मामला तब बिगड़ा दीपिका जब जो बजरंग दल है उसकी तुलना पीएफआई जैसे आतंकी संगठन के साथ में की गई।
जी। जी।
ये जब पूरा मामला सामने आया उसके बाद पूरे देश भर में आक्रोश देखने को मिला था, जब बजरंग दल के कार्यकर्ता, विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता और जो हिंदूवादी संगठन है उन्होंने इस बात को लेकर पूरे देश भर में विरोध जताना शुरू किया। कई जगह हिंसक प्रदर्शन भी हुए और खासतौर से Madhya Pradesh की बात करें या हिंदी राज्यों की बात करें तो वहां पर भी इस पूरी घोषणा को Congress के आड़े हाथों लिया है, भारतीय जनता पार्टी ने भी लिया है, उसके बाद में फिर बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद, ये जो संगठन है वो लगातार इस बात का विरोध कर रहे हैं कि आखिर किस कारणों से प्रतिबंध लगाने की बात Congress कर रही है। उसकी खासतौर से आपत्ति इस बात को लेकर भी है कि पीएफआई जैसे आतंकी संगठन के साथ में उसकी तुलना की गई। पूरे मामले को लेकर लगातार पूरे देश भर में आंदोलन किया जा रहा है। अगर हम बीते दिन की बात करें तो मंगलवार को एक देशव्यापी अभियान आयोजित किया गया जिसमें हनुमान चालीसा का पाठ सभी जगह पे किया गया। अगर हम Indore की बात करें या प्रांत की बात करें तो यहाँ के जितने भी जिले हैं सभी जगह पर बड़ी संख्या में बजरंग दल के कार्यकर्ता, विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता और हिंदूवादी संगठनों के जो दूसरे कार्यकर्ता हैं वो भी यहाँ पर इकट्ठा हुए थे और उन्होंने सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा का पाठ किया। और खासतौर से ये मांग की गई है कि ऐसे तत्व जो हिंदू विरोधी बात करते हैं, सनातन धर्म के विरोध में जो बात करते हैं, केवल वर्ग विशेष के को अपना वोट बैंक के लिए बात करते हैं, तो उनको सद्बुद्धि दे, इस तरह की कामना है इस पूरे आयोजन के जरिए की गई।
जी।
पूरा मामला क्या है, आखिरकार बजरंग दल का इसमें क्या स्टैंड है जो प्रतिबंध लगाने की बात की जा रही है। हम बात करेंगे रवि कसेरा जी से जो प्रांत सह प्रचारक प्रमुख हैं विश्व हिंदू परिषद के, तो हम उन्हीं से बात करेंगे। रवि जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये जो पूरा मामला चल रहा है इसको राजनीतिक दृष्टि से समझ में भी आ रहा है कि ये चूंकि कर्नाटक में चुनाव थे इसलिए इसको शामिल किया गया है। बजरंग दल पर प्रतिबंध की बात की जा रही है और आप लोग पूरे देश भर में इसका विरोध कर रहे हैं, किस बात का विरोध है ये खासतौर से बात करें?
देखिए, अभी कर्नाटक चुनाव को लेकर के जो Congress के अध्यक्ष हैं उन्होंने घोषणा करी थी कि कर्नाटक में अगर Congress की सरकार आती है तो वो बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाएंगे और उन्होंने पीएफआई जैसे संगठन से बजरंग दल की तुलना करी है। तो उनसे Congress से पहला तो ये सवाल है कि उनको ऐसी क्या गतिविधि बजरंग दल में दिखाई दी है जिसके कारण वो बजरंग दल पर बैन की मांग कर रहे हैं। और पीएफआई की गतिविधियां जो आतंकी फंडिंग है वो किसी से छुपी नहीं है। जगह-जगह छापेमारी करके सरकारी एजेंसियों ने पीएफआई के जो आतंकवादी फंडिंग करने वाले लोग हैं और सपोर्टर उनके जो उनको पकड़ा है और उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। ऐसी बजरंग दल की कौन सी गतिविधि उनको नजर आई है? बजरंग दल 1 लाख बजरंग दल के युवाओं ने रक्तदान किया, Limca book of world record में दर्ज है। ऐसी कोई गतिविधि पीएफआई के किसी सदस्य ने करी है क्या? या बजरंग दल जो है जो सेवाभावी काम करता है, कोरोना काल में बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने अपनी जान की परवाह करे बिना जगह-जगह सड़कों पर लोगों की मदद करी है, भोजन के राशन के पैकेट पहुंचाए हैं और जिन लोगों को कोई हाथ लगाने वाला नहीं था ऐसी डेड बॉडियों को ले जाकर उन्होंने शवदाह किया। ऐसी कौन सी गतिविधि बजरंग दल की उन्होंने पकड़ी जिसके कारण वो ऐसा बैन की मांग कर रहे हैं? तो ये Congress की सद्बुद्धि Congress को मिले, इसको लेकर के कल पूरे देश भर में हनुमान चालीसा के पाठ बजरंग दल के कार्यकर्ताओं द्वारा आम समाज के साथ में लेकर के ये पाठ पूरे किए गए। और उसमें यही है कि Congress को सद्बुद्धि मिले कि इस प्रकार की तुलना जो है वो Congress मतलब आतंकवादियों की तुलना बजरंग दल से ना की जाए। और इसको लेकर के बजरंग दल की ओर से जहाँ तक मुझे जानकारी में केस भी दायर किया जाएगा, नोटिस तो पहुँचाया गया है अभी। और इसमें यह है कि मतलब Congress जो है, इनका जो तुष्टिकरण का प्रेम है वो किसी से छुपा नहीं है कि बटाला हाउस एनकाउंटर के समय जिस प्रकार से जो मीडिया में सब जगह मीडिया के माध्यम से हमको जानकारी मिली थी कि जिस प्रकार से Congress के जो लीडर हैं उन लोगों के आंसू बह रहे थे, तो ये प्रेम उनका समझ में आता है। तो इस प्रकार से निश्चित रूप से वो हमको कटघरे में खड़ा करने का प्रयास किया जा रहा है उनके द्वारा। बम्बई मुंबई जो बम ब्लास्ट हुए थे उस समय भी उन्होंने योजना करी थी पूरी कि हिंदू आतंकवाद, हिंदू समाज को पूरा कटघरे में खड़ा करने का प्रयास उन्होंने कर लिया था और ऐसे ही वो हिंदू आतंकवाद की थ्योरी उन्होंने तैयार कर ली थी और इसको लेकर के बाकायदा उन्होंने प्रेस विज्ञप्ति भी उन्होंने जारी करी थी। दिग्विजय सिंह जी के भी उसमें फोटो सब जगह देखने को आए थे हिंदू आतंकवाद को लेकर के। पर वो तो अच्छा है कि किस्मत के आतंकवादी जो था जिंदा पकड़ा गया और उसने सब पूरी हकीकत बयां कर दी, तो पता चल गया कि कहाँ से क्या गतिविधि आई थी। तो ये इनकी जो मांग है एक प्रकार से गलत है, जिस प्रकार से ये योजना बना रहे हैं ये सफल नहीं हो सकती, क्योंकि इस देश का हिंदू सब समझता है और आज Congress पार्टी पूरी एक्सपोज हो चुकी है, उसकी मानसिकता हिंदू समाज के प्रति क्या है वो भी एक्सपोज हो चुकी है, वो किसी से छुपी नहीं है।
कुल मिलाकर कहा जाएगा कि चूंकि कर्नाटक में चुनाव थे इसलिए इस तरह का मुद्दा जानबूझ के घोषणा पत्र में शामिल किया गया।
हाँ, लग देखिए Congress क्या राजनीतिक पार्टी है और उस वो तो हर मुद्दा को उनका तो यही है कि कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से उनको वोट बैंक को साधना है। तो एक प्रकार से हिंदुओं के वोट बैंक को साधने के लिए उन्होंने, मतलब मुस्लिमों के वोट बैंक को साधने के लिए उन्होंने इस प्रकार से बजरंग दल पर बैन की मांग कर ली, ताकि उनको लग रहा है कि मुस्लिम समाज इससे उनके पक्ष में आ जाएगा। पर जहाँ तक मुझे लग रहा है अब इस देश का मुस्लिम समाज भी इस चीज़ों को समझने लगा है कि क्या विकास की धारा है और क्या विरोध की है। इसलिए कई जगहों पर देखने में आता है कि देश का मुस्लिम समाज भी आज देश के नरेंद्र मोदी जी और योगी जी इनके समर्थन में आता है। अब वो कहीं ना कहीं वो भी विकास में आगे सहभागी हो गया है और वो इसमें कहीं ना कहीं इस प्रकार के जो आतंकवादी फंडिंग वाले जो लोग हैं इसका समर्थन वो समाज तो नहीं करता, जो एक समझदार स्तर का समाज है इसमें।
अच्छा, एक चीज़ और भी देखने में आई है रवि जी कि आप लोगों ने ये बात भी कही है अपने जो विरोध प्रदर्शन है कि छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र जहाँ पर आने वाले वर्षों में चुनाव होने जा रहे हैं या ये कहें कि इस वर्ष के अंत में ही चुनाव होंगे, तो ऐसे में वहाँ पर भी Congress के जो नेता हैं वो इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं, वहाँ पर भी आपको एक ऐसी आशंका है कि बजरंग दल को लेकर कुछ प्रतिबंध जैसा मांग या ये कहें कि घोषणा की जा सकती है?
देखिए, चुनावी बयानबाजी करना एक अलग बात है और वास्तविकता एक अलग बात है। बैन करने के लिए कुछ तथ्य मिलना चाहिए। बजरंग दल के खिलाफ ऐसे कोई तथ्य नहीं है जिस प्रकार से उसके ऊपर बैन की बात की जाए। और यही तो फिर देश में न्याय प्रणाली भी है। सरकार बिना किसी तथ्य के अगर बैन लगाती है तो उसके खिलाफ न्याय प्रणाली का भी हम लोग प्रयोग ले सकते हैं, न्याय प्रणाली के शरण में भी हम लोग जा सकते हैं। पर लीजिए ये चीज़ जो है वास्तविकता में ये धरातल पर ये चीज़ होना वाली नहीं है। बजरंग दल को बैन करना इतना आसान नहीं है। बजरंग दल के कार्यकर्ता आज पूरे देश में है, लाखों की संख्या में युवा बजरंग दल के कार्यकर्ता हैं और अगर इस प्रकार की अगर कोई ये लोग योजना बनाते हैं तो फिर सड़क पर उतर के और उसका विरोध प्रदर्शन भी किया जाएगा। और अभी सद्बुद्धि के लिए कल हनुमान चालीसा का पाठ करिए, जहाँ तक मुझे ध्यान है हनुमान जी इनको सद्बुद्धि दे देंगे और इस प्रकार की योजना करेंगे नहीं।
आपको आशंका है कि आने वाले जो जो राज्य हैं जहां पर चुनाव होने जा रहे हैं वहां पर भी इस तरह से Congress जो है वो बयान या ये कहें कि घोषणा कर सकती है?
जिस प्रकार का विरोध अभी पूरे देश में हुआ है, इसको लेकर के Congress खुद ही कहीं ना कहीं इस बयान के समर्थन में पूरी तरह से नजर नहीं आ रही है। वो खुद भी हनुमान चालीसा का पाठ कुछ जगहों पर करते नजर आ रहे हैं। तो एक प्रकार से ये देखने में आ रहा है कि उनके बयान के बाद में वो भी थोड़ी उलझन में है वो लोग कि बजरंग दल के ऊपर बैन लगाना है या नहीं लगाना है। तो जहाँ तक मुझे लगता है बजरंग दल के ऊपर बैन वो लोग नहीं लगा सकते हैं।
आगे क्या आंदोलन आपका जारी रहेगा या फिर ये कहें कि किस तरह से अब आप आगे बढ़ेंगे, चूँकि कल सद्बुद्धि यज्ञ का, अब इसके बाद में आपका क्या प्लान रहेगा आंदोलन के तहत?
देखिए, बजरंग दल जो है पूरा देशव्यापी संगठन है, तो जैसे ही ऊपर से केंद्र से योजना बनेगी वैसा कार्य यहाँ भी किया जाएगा। अभी आगे की कोई योजना अभी नहीं है, जब ऊपर से कोई निर्देश अगर आता है तो किया जाएगा, अन्यथा ये इतना बहुत बड़ा विषय भी नहीं हो, हो रहा है अब। अभी मेरे ख्याल से इसमें शायद इतना ठीक है। अभी जो विरोध प्रदर्शन किया गया है, हनुमान चालीसा के पाठ किए गए हैं और जन जागरण समाज में किया गया है, तो इसको लेकर के मेरे ख्याल से शायद इतने में इनको समझ में आ जाएगा।
राहुल जी।
अगर नहीं मानेंगे तो फिर केंद्र जो योजना बनाएगा उसका क्रियान्वयन नीचे तक होगा।
आ,
तो दीपिका, अभी जो सद्बुद्धि यज्ञ किया था, हनुमान चालीसा का पाठ किया था, वो इनके पूरे केंद्रीय नेतृत्व जो था उन्होंने जो निर्देश जारी किए थे उसके मुताबिक पूरे देश भर में आयोजित किया गया था और Indore में भी उसके तहत ही सब जगह कार्यक्रम हुए थे।
जी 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 जी
लेकिन चूंकि आगामी कार्यक्रम के बारे में अभी कोई तय नहीं किया गया है, कोई निर्णय नहीं लिया गया है, तो ऐसे में आने वाले दिनों में ये मुद्दा कितना प्रभावी रहेगा ये भी देखना होगा। Congress अपने स्टैंड पर कब तक कायम रहती है और चूँकि अब चुनाव का बेला है, लगातार जो ये कहें कि मतदाता मतदान करने के लिए पहुंच रहा है, उसके परिणाम भी आएंगे और उसके बाद की स्थिति ये रहेगी।
जी
हालांकि जो घोषणा पत्र है उसको लेकर ज़रूर आपत्ति ज़रूर दर्ज कराई है, लेकिन जो आगे की रणनीति है वो आने वाले दिनों में ही तय की जाएगी।
जी, लेकिन ये काफी महत्वपूर्ण मुद्दा बन चुका है और पूरे देश में ये जो मुद्दा है अब व्याप्त हो चुका है।
दीपिका।
पूरे देश में इसका विरोध देखने को मिल रहा है और Congress कहीं ना कहीं बैकफुट पर आ गई है, आलोचना का लगातार शिकार हो रही है। अगर बात की जाए तो क्या लगता है ये जो मुद्दा उठा है कितना फायदा Congress को पहुंचा सकता है या इससे नुकसान होगा Congress को?
सर, एक सवाल स्टूडियो से आया है, चूंकि इलेक्शन थे और कर्नाटक Congress ने ही इसकी घोषणा की थी, क्या लाभ उनको मिलता हुआ दिखेगा या क्या आपका अनुमान है कि उस इस तरह की जो घोषणाएं होती हैं तो Congress पार्टी को कितना उसमें लाभ मिलेगा?
देखिए, जहाँ तक आ, मेरी समझ का आ, है, इससे उनको कोई बहुत ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा, बल्कि इससे उनको नुकसान है। पूरा देश का जो हिंदू है, बजरंग दल सिर्फ दो चार लोगों का, कुछ लोगों का संगठन नहीं है। बजरंग दल हिंदू समाज का संगठन है और पूरा हिंदू समाज का अधिकांश युवा वर्ग बजरंग दल से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। और हिंदू समाज आज इस चीज़ को स्वीकार भी करता है कि बजरंग दल के कार्यकर्ता सेवाभावी हैं, बजरंग दल के कार्यकर्ता मैदान में उतर कर भी हिंदू समाज की सुरक्षा के लिए प्रयास करते हैं, कार्य करते हैं।
तो इसको लेकर के पूरा हिंदू समाज भी जो जिस प्रकार से कल हनुमान चालीसा के पाठ हुए, हमको ध्यान में आया कि हिंदू समाज भी हमारे साथ है, पूरा हिंदू समाज बजरंग दल हिंदू समाज का एक हिस्सा है और हिंदू समाज पूरा जुड़ा हुआ है बजरंग दल के साथ में, एक दूसरे से मिले जुले, मतलब अलग नहीं है एक प्रकार से ऐसा समझा जाए तो। हिंदू समाज इस प्रकार से जो Congress की जो बयान थे इसको लेकर के पूरा हिंदू समाज जो है वो Congress से अब धीरे धीरे अलग होगा, एक जो समझदार स्तर के समाज है पूरा। तो ये एक्सपोज हो गए हैं तो अब कहीं ना कहीं उनको इसका बड़ा नुकसान होगा, फायदा तो नहीं होगा।
तो एक, एक ही विचार परिवार के सदस्य होने के कारण तमाम जो हिंदूवादी संगठन है उसका सहयोग बजरंग दल को मिल रहा है। कल विश्व हिंदू परिषद ने मैदान में उतरा था, बजरंग दल के कार्यकर्ता मैदान में उतरे थे।
जी, जी,
उसके पहले भारतीय जनता पार्टी भी इस पूरे मुद्दे पर बजरंग दल के साथ खड़ी हुई नजर आई थी। तो कहीं ये कहा जा सकता है दीपिका कि जो एक विचार परिवार के जो सदस्य हैं वो अब इस पूरे मुद्दे के बाद में एकजुट नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं इसका जो नुकसान है वो Congress को भुगतना पड़ सकता है, ऐसा बजरंग दल का भी दावा है।
जी,
तो कुल मिलाकर कहा जाएगा कि चूंकि चुनावी बेला है तो ऐसे में इस तरह की जो घोषणाएं हैं वो लगातार होती है। अपने वोट बैंक को साधने के लिए राजनीतिक दल इस तरह की घोषणाएं करते हैं, लेकिन जो चुनावी परिणाम है वो तय करता है कि उनकी जो घोषणा थी उसका कितना असर पड़ा, उसका कितना प्रभाव पड़ा।
जी, लेकिन जिस तरीके से ये मुद्दा हाईलाइट हुआ है और पूरे देश में इसका असर देखने को मिल रहा है, चूंकि चुनावी राज्य Madhya Pradesh भी है, क्या लगता है Madhya Pradesh की राजनीति में और Madhya Pradesh के चुनाव परिणाम पर इसका कितना असर पड़ेगा?
दीपिका। रवि जी, इस वर्ष के अंत में Madhya Pradesh में भी चुनाव होना है, राजस्थान में चुनाव होना है, उसके बाद छत्तीसगढ़ में भी चुनाव होना है। अगर इस तरह का कोई मामला या मुद्दा इन राज्यों में भी देखने को मिलता है, क्या बजरंग दल उसी मजबूती के साथ में खड़ा होगा?
बिल्कुल, अगर ऐसा कोई विषय अगर आता है तो बजरंग दल बिल्कुल ऐसा ही उसका विरोध करेगा। और चूंकि यहाँ भी वैसे तो बयानबाजी तो सभी जगह आई है, कल भी कांतिलाल भूरिया जी के भी कुछ बयान वगैरह आए थे तो उन्होंने तो ऐसे छोटे-छोटे आरोप लगा रहे हैं कि गबन पैसे का किया, ये किया, वो किया, तो उनके पास क्योंकि प्रमाण हो तो प्रस्तुत करें, अन्यथा इस प्रकार की बयानबाजी नहीं करना चाहिए। छोटी हरकतें हैं, छोटे बयानबाजी हैं ये, और इन सबसे उनकी Congress की छवि खराब होती है। ये उनको समझना चाहिए। इस प्रकार के बयान से हिंदू समाज साथ में नहीं आने वाला है, बल्कि हिंदू समाज उनके विरोध में खड़ा हो जाएगा।
इन, इन राज्यों में जो चुनाव है उस पर कोई प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है? चूंकि अब ये मुद्दा आने वाले कुछ ही महीने बचे हैं बस इन राज्यों के चुनाव को।
बिल्कुल इसका फर्क तो पड़ेगा ही सही अब, क्योंकि जब यहाँ भी जन जागरण हुआ है, हिंदू समाज को जगाया गया है, हिंदू समाज के लोगों को हमने भी बताया है समाज में जाकर के कि हनुमान चालीसा का पाठ आज क्यों किया गया। जहाँ जहाँ हनुमान चालीसा का पाठ किए गए वहाँ पहले यह विषय बताया गया है कि हनुमान चालीसा का पाठ इसलिए किया गया क्योंकि ये सब बयान आए हैं। जो हनुमान चालीसा हर बार होती है, पर इस बार ज़्यादा विशेष रूप से समाज को भी साथ में लेकर के इसलिए की गई कि ये इस प्रकार का बयान आया है। अगर बजरंग दल पर इस प्रकार से बैन लगता है तो आगामी समय में हिंदू समाज के विरोध में और भी आगे की कार्रवाई ये लोग करेंगे। तो इसको लेकर के फ़र्क तो पूरे जहाँ जहाँ ये पूरे देश में इसका फ़र्क पड़ेगा। इनके जो बयान है, इस बयान का विरोध पूरे देश में होगा।
तो दीपिका, एक काफ़ी महत्वपूर्ण विषय है, चूँकि केवल बजरंग दल का विषय नहीं है। इसके पहले जब मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार बनी थी तब भी एक ऑर्डिनेंस पास हुआ था और उसमें ये स्पष्ट किया गया था कि जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए जो भी सरकारी अधिकारी हैं वो संघ की गतिविधियों में शामिल नहीं होंगे, उनकी जो शाखाएँ लगती है उसमें शामिल नहीं होंगे। उसका भी काफ़ी जमकर प्रतिरोध हुआ था, विरोध हुआ था। इसके अलावा जो शाखाएँ थी, कई जो सरकारी मैदानों में या सरकारी स्थानों पर जो शाखाएँ चलती थी उसको भी प्रतिबंधित करने की बात जो है उस दौरान उठी थी। तो ये केवल जनभावना से जुड़ा मुद्दा नहीं है, ये केवल दल से जुड़ा मामला नहीं है, ये राजनीतिक मुद्दा तो है ही, लेकिन इतना तय है कि ये जो मुद्दे हैं ये इस तरह के मुद्दे जाहिर तौर पर चुनाव में असर डालते हैं और कहीं ना कहीं इसका एक बड़ा असर जो है वो जब चुनाव होते हैं उस दौरान देखने को मिलता है। और चूँकि इस वर्ष के अंत में न केवल मध्य प्रदेश में बल्कि छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी चुनाव होने हैं, इसके अलावा एक दो राज्य और है जहां पर ये चुनाव होंगे, तो ऐसे में इस तरह के जो मुद्दे हैं वो जाहिर तौर पर प्रभावित करेंगे और कहीं ना कहीं ये कहें कि आने वाले दिनों में जो राजनीतिक सरगर्मियां हैं वो ऐसे मुद्दों को लेकर और गरमाएगी।
जी बिल्कुल, लेकिन यहाँ एक महत्वपूर्ण प्रश्न एक और उठता है।
जी
एक दल है बजरंग दल, इसे उस पर बैन की बात को भावनात्मक रूप से उठाया गया, उसे अब आस्था से जोड़ दिया गया, बजरंग बली से जोड़ दिया गया। क्या लगता है आपको स्थानीय मुद्दे जो है, जो विकास के मुद्दे हैं, वो कहीं गौण होते नजर आ रहे हैं और क्या ये मुद्दा ज्यादा हाईलाइट नहीं हो गया? क्या लगता है आपको ये जो है लोकतंत्र को किस दिशा में ले जाता नजर आ रहा है?
जी बिल्कुल, ये कहा जा सकता है, ये राजनीतिक दल के सोचने का विषय है दीपिका कि उन्हें अपने घोषणा पत्र में किन मुद्दों को शामिल करना चाहिए, बजाय ऐसे मुद्दों को शामिल करने के अगर विकास की बात की जाती है या ये कहें कि डेवलपमेंट को लेकर अपने जो भावी योजना है उसको लेकर बात की जाती है, या ये कहें कि अपनी पार्टी की जो रीति नीति है उसके तहत क्या काम करना है जन जनता के लिए, अगर ऐसे मुद्दे शामिल किए जाते हैं तो इस तरह का विवाद नहीं खड़ा होता। लेकिन वही जैसा मैंने कहा कि ये राजनीतिक दलों के सोचने का विषय है कि उनको अपने घोषणा पत्र में किन मुद्दों को शामिल करना चाहिए। जनभावना से जो जुड़े मुद्दे हैं उस पर काफ़ी गंभीरता से और काफ़ी सतर्कता से चलने का मामला होता है। तो ऐसे में जो राजनीतिक दल हैं ये अब उनके जो थिंक टैंक है उनको सोचने का विषय है। जाहिर सी बात है कि ये जो पूरा मामला था इसने एक जन आंदोलन का रूप लिया और कहीं ना कहीं बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद जैसे जो संगठन हैं जो लगातार जनता के बीच में मौजूद रहते हैं और एक काफ़ी बड़ा वर्ग इनसे प्रभावित होता है, इनसे जुड़ा हुआ है।
जी
तो कहीं ना कहीं ये मुद्दे जो है वो ये बताते हैं कि इस तरह के मुद्दों पर आने के पहले काफ़ी गंभीरता से सोच विचार किया जाना चाहिए ताकि जनता की जो भावनाएं हैं वो आहत ना हो।
जी बिल्कुल, धन्यवाद राहुल जी हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमसे सा, साझा करने के लिए।
दीपिका।
साथ ही रवि कसेरा जी को भी धन्यवाद इस विषय पर हमसे जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने के Congress के वादे पर कर्नाटक में विवाद बढ़ गया और ये विवाद इतना बढ़ा कि इसकी आंच जो है पूरे देश में फैल चुकी है। कई सारे चुनावी राज्य हैं जहां 2023 में चुनाव होना है। मसलन Madhya Pradesh की बात की जाए, राजस्थान की बात की जाए, छत्तीसगढ़ की बात की जाए, वहाँ पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है। और ये जो चुनावी राज्य है ये भी इस विवाद से अछूते नहीं रहे हैं। पूरे देश भर में जो है Congress का विरोध किया जा रहा है, इस घोषणा का विरोध किया जा रहा है और Congress जो है आलोचना का शिकार हो रही है। इसी बीच जो देखने वाली बात है, क्योंकि घोषणा पत्र कर्नाटक चुनाव का है ये, इसका असर पूरे देश में देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं कर्नाटक चुनाव पर इस घोषणा पत्र का क्या असर होता है, Congress को इससे फायदा होता है या नुकसान होता है, ये देखने वाली बात होगी। Digiana News पर खबरें लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ।